आपका गार्डन छोटा हो या बड़ा, आप पौधे बगीचे में उगाते हो या गमले में, कभी न कभी आपके पौधों पर कॉमन पेस्ट, खासकर सफेद कीड़े यानी कि Mealybugs, हरे और काले कीड़े यानी कि aphids और Thrips जरूर लगे होंगे। अगर इनकी रोकथाम जल्दी न की जाए तो ये धीरे धीरे पूरे गार्डन के पौधों पर फैलकर लगातार पौधों का रस चूसते रहते हैं और सभी पौधों को बुरी तरह से बीमार कर देते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप घर पर ही तंबाकू और लौंग जैसी छह सिंपल चीजों को मिलाकर बेहद शक्तिशाली और जबरदस्त Organic Pesticide बना सकते हैं, वो भी दस रुपए से भी कम लागत में। सिर्फ इतना ही नहीं, मैं आपको पौधों पर स्प्रे करके इसके रिजल्ट्स का लाइव डेमोन्स्ट्रेशन भी दिखाऊंगा, वो भी पूरे अपडेट्स के साथ। ये इतना इफेक्टिव होता है कि पहले स्प्रे से ही इंसेक्ट खत्म हो जाते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं शिरीष और आप देख रहे हैं Bonsai and Gardening Zone. दोस्तों, मेरे टेरेस गार्डन में सीजनल सब्जियों के, फलों के, फूलों के और डेकोरेटिव प्लांट सहित ढेर सारे पौधे हैं। मेरा पूरा garden 100% chemical free organic garden है, जिस पर मैं किसी तरह के केमिकल फर्टिलाइजर या जहरीले पेस्टिसाइड्स का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करता। पर अक्सर पौधों पर पेस्ट अटैक होने पर लोग जहरीले कीटनाशक का स्प्रे करते हैं। ये पौधों के साथ साथ आपकी सेहत के लिए भी खतरनाक होते हैं। लेकिन मैं पौधों में हर पंद्रह दिन में एक ऐसा जैविक कीटनाशक बनाकर डालता हूं जिससे ज्यादातर कॉमन पेस्ट मेरे गार्डन से दूर ही रहते हैं। वैसे तो आप अगर नीम ऑयल का रेगुलर स्प्रे करें तो ज्यादातर कॉमन पेस्ट नहीं लगते हैं, लेकिन कई व्यूअर्स ने कमेंट्स किए कि सिर्फ नीम ऑयल के स्प्रे से उनके प्लांट्स पर पेस्ट खत्म नहीं हो रहे हैं। तो चलिए देखते हैं नीम ऑयल से भी पावरफुल जैविक कीटनाशक यानी कि Organic Pesticide घर पर बनाने का क्या तरीका है। इसके लिए आपको चाहिए 20 ग्राम तंबाकू यानी ड्राइड tobacco लीव्स, ये हमारा मेन इंग्रेडिएंट है। नीम की पत्तियां, 10-12 लहसुन की कलियां, 10-12 तीखी हरी मिर्च, 15-20 लौंग, एक चम्मच हल्दी पाउडर, 50 एमएल Gaumutra. अगर ताजा cow urine मिले तो सबसे अच्छा है, अगर ना मिले तो इस तरह का डिस्टिल्ड प्यूरिफाइड cow urine आपको किसी भी आयुर्वेदिक दवा की दुकान या पतंजलि स्टोर पर आसानी से मिल जाएगा। वैसे आप चाहें तो cow urine को स्किप भी कर सकते हैं। दोस्तों, तंबाकू में होता है निकोटीन, ये पावरफुल केमिकल कीड़ों को खत्म कर देता है। नीम की पत्तियों में कमाल की एंटी फंगल, एंटीबैक्टीरियल और पेस्ट रेपेलेंट प्रॉपर्टीज होती हैं और ये बात तो आप जानते ही होंगे। मिर्च में कैप्सिसिन नाम का कंपाउंड होता है जो जलन पैदा करता है और natural pesticide का काम करता है। लहसुन में सल्फर और एलिसिन जैसे तेज कंपाउंड होते हैं।
लौंग में होता है यूजिनॉल नाम का केमिकल जो एंटीसेप्टिक, एंटीफंगल और एंटीबैक्टीरियल होता है। हल्दी में होता है करक्यूमिन और इसीलिए हल्दी एंटीसेप्टिक और एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज वाली होती है। और साइंटिफिक रिसर्च ये बताती है कि Gaumutra में calcium, phosphorus, carbonic acid, potash, nitrogen, ammonia, manganese, iron, sulphur, phosphate, potassium, urea, uric acid, amino acids, enzymes, cytokine और लैक्टोज जैसे कंपाउंड्स होते हैं। इसीलिए Gaumutra पौधों में कई तरह की बीमारियों और कीड़ों की रोकथाम के लिए काफी इफेक्टिव है और हमारे किसान सदियों से जैविक खेती के लिए इसका इस्तेमाल करते आ रहे हैं। अब आप एक मिक्सर के जार में नीम के पत्ते, लहसुन और हरी मिर्च डालकर थोड़ा पानी मिलाइए और इसकी चटनी जैसी बना लीजिए। लौंग को कूटकर बारीक कर लीजिए, इससे लौंग का तेल रिलीज होने लगेगा। एक बर्तन में दो लीटर पानी लीजिए और इसमें नीम, लहसुन और मिर्च का पेस्ट मिलाइए। अब इसमें मिलाइए तंबाकू, लौंग का पाउडर, हल्दी पाउडर और 50 एम एल cow urine. अब इसे अच्छी तरह से मिलाकर तब तक उबालें जब तक दो लीटर पानी उबलकर एक लीटर ना हो जाए। आप इसे खुली जगह में उबालें या उबालते समय किचन के एग्जॉस्ट या खिड़कियाँ खोल दें, क्योंकि उबलने पर इससे तेज स्मेल आएगी। यह अब उबलकर आधा रह गया है। इसे थोड़ा ठंडा होने देते हैं। यह ठंडा हो चुका है। अब इसे कपड़े से छान लेते हैं ताकि आपके स्प्रे पंप की नोजल चोक ना हो। अगर किसान इसे जैविक खेती के लिए इस्तेमाल करना चाहते हैं तो सभी इंग्रेडिएंट्स को इसी रेशियो में बढ़ाकर डाल सकते हैं। इस तैयार लिक्विड को आप किसी एयर टाइट कंटेनर में या बॉटल में एक महीने तक अंधेरी जगह पर स्टोर करके रख सकते हैं। अब एक लीटर पानी में 50 एमएल के आसपास तैयार जैविक कीटनाशक मिलाइए। इसे और भी ज्यादा असरदार बनाने के लिए इसमें 5 एमएल नीम ऑइल भी मिला सकते हैं। अब मैं आपको लाइव डेमोन्स्ट्रेशन से प्रैक्टिकली बताता हूँ कि कॉमन पेस्ट पर इसका क्या असर होता है। दोस्तों, ये लौकी यानी बॉटल गॉर्ड की बेल है और इसके पत्तों के नीचे aphids और thrips ने अटैक कर रखा है। ओवर वाटरिंग की वजह से बेल बीमार हो गई थी और इसलिए इस पर पेस्ट ने हमला किया है। आपने देखा होगा कि जो लोग कमजोर होते हैं वो ज्यादा बीमार पड़ते हैं। उसी तरह कमजोर और स्ट्रेस्ड पौधों पर भी बीमारियाँ और कीट ज्यादा हमला करते हैं। इस पर आप चींटियाँ भी देख सकते हैं जो इन aphids के बनाए मीठे रस के लिए आती हैं। बदले में चींटियाँ aphids की फार्मिंग करती हैं और इन्हें पौधों के दूसरे हिस्सों तक ऊपर की तरफ बढ़ाती रहती हैं। अगर इन्हें कंट्रोल नहीं किया तो कुछ ही दिनों में पूरी बेल पर लीफ कर्ल हो जाएगा। नई पत्तियाँ छोटी और डिफॉर्म्ड यानी नीचे की ओर मुड़ी हुई आएँगी। धीरे धीरे पूरी बेल बीमार हो जाएगी और इसमें फल फूल नहीं आएँगे।
इनके ट्रीटमेंट के लिए अब मैं तैयार जैविक कीटनाशक को बेल पर स्प्रे कर रहा हूं, खासतौर पर पत्तियों के नीचे जहां कीड़े छुपते हैं। यह है रिजल्ट दूसरे दिन का। आप देख सकते हैं कि एक ही स्प्रे में ज्यादातर कीड़े वहीं के वहीं मर गए हैं और चींटियां भाग गई हैं। हर पंद्रह दिन में एक बार घिया की इस बेल पर इसका स्प्रे करने के बाद तीन महीने में क्या जबरदस्त फ्रूटिंग हुई है ये आप देख सकते हैं। हर पंद्रह दिन में एक बार स्प्रे करें। स्प्रे के अगले दिन पौधों को चेक जरूर करें। अगर पौधों पर कुछ ज्यादा ही कीट लग चुके हैं और इससे कंट्रोल नहीं हो रहे हैं तो एक लीटर पानी में 50 की जगह 70 एमएल इस लिक्विड को मिलाकर 5 एमएल नीम ऑइल को भी मिला लीजिए और तीन दिनों बाद दोबारा स्प्रे कीजिए। दोस्तों, जहरीले केमिकल पेस्टिसाइड्स हार्मफुल पेस्ट के साथ साथ परागण करने वाले पॉलिनेटर्स जैसे कि तितली, मधुमक्खी और भंवरों को भी मार देते हैं। लेकिन ये natural pesticide spray केवल हार्मफुल रस चूसने वाले इंसेक्ट को ही खत्म करता है, इससे हेल्पफुल पॉलिनेटर्स नहीं भागते। और मेरे टेरेस गार्डन में इसी वजह से ढेर सारे पॉलिनेटर्स आते हैं और अच्छे पॉलिनेशन का मतलब होता है ढेर सारी फ्रूटिंग। कई बार केमिकल पेस्टिसाइड से पौधे जल भी जाते हैं, जबकि जैविक pesticide नेचुरल होता है, इसलिए नाजुक पौधों पर भी एकदम सेफ होता है। आप इसे कितने भी डेलिकेट वैरायटी के पौधे पर स्प्रे कर सकते हैं। क्रिसेंथेमम के इस पौधे पर सफेद कीड़े यानी कि mealybugs लगे हुए हैं। अक्सर गुलदाउदी में नई ग्रोथ या कलियां आने पर mealybugs हमला कर देते हैं। अब मैं इन पर natural pesticide का डायरेक्ट स्प्रे कर रहा हूं। दूसरे दिन mealybugs खत्म हो चुके हैं। हर पंद्रह दिन में रेगुलर स्प्रे किया, डेढ़ महीने बाद यह है रिजल्ट। हर पौधे में सौ से भी ज्यादा फूल लगे हुए हैं। बैगन के पौधे पर mealybugs ने अटैक किया हुआ है। इस पर organic pesticide का स्प्रे करते हैं। एक महीने बाद पौधे पर ढेर सारे फल आ गए हैं। लॉन्ग बीन्स की इस बेल पर aphids और whiteflies ने अटैक किया हुआ है। अब इस पर स्प्रे करते हैं। ऑर्गेनिक इंसेक्टिसाइड के पहले ही स्प्रे के बाद सारे इंसेक्ट्स गायब हो गए हैं और ये है इंसेक्ट फ्री होने के एक महीने बाद बेल की फ्रूटिंग। इसी तरह इस गुड़हल के पौधे की नई पत्तियों और कलियों पर भी mealybugs और aphids लग गए हैं। अब मैं इस पर अपना हर्बल स्प्रे कर रहा हूं।
रेगुलर ट्रीटमेंट के बाद यह है जबरदस्त फ्लावरिंग। तो दोस्तों, इसी तरह से आप घर पर जैविक कीटनाशक को बनाकर पूरे गार्डन पर हर पंद्रह दिन में एक बार शाम के समय स्प्रे कीजिए, खासतौर पर पत्तियों के नीचे जहां इंसेक्ट छुपते हैं। अपने पौधों को टाइम टू टाइम इंस्पेक्ट करते रहिए। जैसे ही पेस्ट दिखें तुरंत स्प्रे कीजिए, क्योंकि प्रॉब्लम बढ़ने के बाद कंट्रोल करना भी मुश्किल होता है। gardening से जुड़े आपके किसी भी सवाल को मुझसे डायरेक्ट चैट करके पूछने के लिए मुझे instagram पर फॉलो कीजिए। मेरे instagram अकाउंट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और पिन कमेंट में मिल जाएगा। और ये है आज का कमेंट ऑफ द वीक। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें। मेरे इस चैनल को प्लीज सब्सक्राइब जरूर करें। नए-नए videos का नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching and keep on gardening.